आठ अक्टूबर दो हजार चॉबिस को हिजबुला के डिप्टी चीफ शेक नईम ने अपने एक संबोधन में कहा था कि हिजबुला के भीतर अब कोई भी पद खाली नहीं है सब ही पदों को भरा जा चुका है और हिजबुला व्यवस्थित और पूरी ततपरता के साथ काम कर रहा है जिसका नजारा इसराइल में एक दिन बाद ही देखने को मिला जब हिजबुला ने आईडियफ के इतने भीचन हमलों के बावजूद पूरी ताकत से इसराइल के भीत दर जबर्दस्थ हमले किये हैं और साथ ही बॉर्डर इलाकों में भी इसराइली सेना को पीछे धकेलने का काम किया है और अब इसी कड़ी में हिजबुला ने इसराइली फोर्स पर एक बहुत बड़ा हमला किया न्यूज अजेंसी अलजजीरा के मुताबिक हिजबुला के लड़ाकों ने उतरी इसराइल के कई इलाकों में 17180 से ज्यादा रॉकिट दागे हिजबुला के हिट लिस्ट में सबसे उपर हाइफा शहर का नाम था हिजबुला के मुताबिक हाइफा पर उसने 80 से ज्यादा रॉकिट दागे जिससे इसराइल को तगड़ा नुक्सान हुआ है इसके अलावा हिजबुला ने रासल नकोरा में भी कुछ रॉकिट फायर किये है और वहीं दूसरी तरफ इसराइली मीडिया ने कहा कि इन हमलों में करीब 18 जवान खायल हुए जिन्हें साफेद हॉस्पिटल में भरती कराया गया है मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक हिजबुला के रॉकिटो का एक पूरा जथ था किरियच शमोना में भी जाकर गिरा जिसमें दो लोगों की मौत हो गई शुरुआती तोर पर ये दोनों गंभी रूप से घायल हुए थे बाद में इन्हें म्रत घोशित कर दिया गया और एक बार फिर आयरें डोम हिजबुला के दुआरा फायर किये गए रॉकिटो को इंटरसेप्ट करने में नाकाम रहा है जिसको लेकर आईडियफ ने एक जाच कमेटी बिठा दी है आपको बता दे कि इसराइली मीडिया ने ये भी कहा कि जब हिजबुला ने रॉकेट दागे तो करीब 30 कस्बों और शेहरों में हवाई हमलों के साइरन बजने लगे हमलों का प्रमुख केंद्र, हाइफा और क्रियोट इलाका ही था इसको लेकर इसराइली चैनल 12 का कहना है कि करीब 20 रॉकेट वेस्टन गलीली इलाके में आकर गिरे जबकि हाइफा पर 40 से ज्यादा रॉकेट फायर किये गए और इन में से एक रॉकेट हाइफा के उपनगरिये इलाके किरियत बियालिक में जाकर फटा जिसकी वज़ा से वहाँ पर बत्ती गुल हो गई और इस हमले से पहले लेबनान से दागी गई दो मिसाइलों को दक्षणी हाइफा के कारमेल इलाके में इंटरसेप्ट कर लिया गया चैनल 12 का कहना है कि हाइफा में कम से कम 6 लोग घायल हुए है और इन हमलों की वज़ा से क्रियत इलाके में भिजली विवस्था पूरी तरहा से ठप हो गई इस्राइली न्यूस पेपर वाला के मुताबिक लेवियतान इलाके में हिजबुला ने एक गैस इक्स्ट्रैक्शन प्लैटफॉर्म पर रॉकेट दागे थे हाला की इन रॉकेट्स को इंटरसेप्ट कर लिया गया आपको बता दे कि इन हमलों के बीच इस्राइली फोर्स लगातार डक्शनी लेबनान में आग बरसा रही है और हिजबुला लगातार आईडियफ को रोकने की कोशिश कर रहा है आईडियफ के मताबिक 9 अक्टूबर 2024 को इस लड़ाई में करीब 3 सैनिक घायल हुए है आईडियफ का ये भी कहना है कि लेबनान से करीब 20 रॉकेट केरियट शमोना पर दागे गए आईडियफ ने कहा कि उसने जब से लेबनान पर जमीनी हमला किया है तब से ये पहली बार है जब हिजबुला के किसी हमले में दो नागरिकों की जान गई हो आपको बता दे कि म्रतोकू की पहचान रेवितल यहूद उम्र 45 साल और दवीर शार्वित उम्र 43 साल के रूप में हुई है ये दोनों ही अपने कुट्टे के साथ खुले में घुम रहे थे और सुरक्षित शेल्टर ना मिलने की वज़ा से हिजबुला के रॉकेट की चपेट में आगे टाइमस ओफ इसराइल के मुताबिक 8 अक्टूबर 2023 के बाद से हिजबुला की तरफ से हुए हमलों में अभी तक कुल 28 नागरिकों की जान चली गई है कर दो कि लो की चार याई लुकर का वरी तर नागरिकों कि अ कर दो का याईदा से हिजबुम झान tomorrow एव सावत्रलिक क önि मुबड़ा ऍबंदा का विससरा के रया खराई बंदा से हिजबुम